ओम शांति। आज 29 नवंबर 2021 के बाबा के मधुर महावाक्य सुनेंगे। मीठे बच्चे, दुनिया में भल और किसी का डर नहीं रखो, लेकिन इस बाप का डर जरूर रखो। डर रखना माना पाप कर्मों से बचे रहना। aaj ki murli से प्रश्न है, बाबा हर एक बच्चे को अपनी जांच करने यानी चार्ट रखने की श्रीमत क्यों देते हैं? उत्तर है, क्योंकि ईश्वरीय कायदे बड़े कड़े हैं। अगर ब्राह्मण बनकर छोटी मोटी भूलें होती तो बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी। इसलिए बाबा कहते अपनी जांच रखो। अगर कोई भी पुराना हिसाब किताब रह गया तो मानी और मोचरा खाना पड़ेगा। अब कयामत का समय बहुत नजदीक है, इसलिए अपने सब हिसाब किताब योग बल से चुक्त करो। ओम शांति। बाप की याद में तो बच्चे आप ही रहते हैं, घड़ी घड़ी कहने की भी दरकार नहीं रहती। बाप का डायरेक्शन है कि चलते फिरते उठते बैठते बाप को याद करो। तो रावण जिसने तुमको पतित बना दिया है उन पर जीत पालेंगे। तुमको कोई हथियार आदि नहीं देते, सिर्फ योग बल से तुम रावण पर जीत पाते हो। जीत पानी है जरूर और संगम पर ही पाते हो, जबकि रावण राज्य खत्म हो राम राज्य की स्थापना होनी है। बाप हिंसा तो कभी सिखला ना सके। देवताओं का है ही अहिंसा परमो धर्म। दुनिया यह नहीं जानती कि वहां काम कटारी की हिंसा होती नहीं। जो कल्प पहले निर्विकारी बने होंगे वही तुम्हारी बातों को मानेंगे। अभी तुम युद्ध के मैदान में हो। गाया भी हुआ है शिव शक्ति सेना। तुम हो गुप्त वॉरियर्स, हर एक अपने लिए कर रहे हैं। माया जीते जगत जीत बनना है। मन जीते जगत जीत नहीं, बाबा कहे माया जीत जगत जीत बनना है। तुम अपने लिए करते हो, गोया अपने भारत देश के लिए करते हैं।
जितना हम पावन बनेंगे उतना ही प्रकृति और ये धरनी भी पावन हो जाएगी। इसमें जो अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं वह पाते हैं। जो पांच विकारों पर जीत पाएंगे वही जगत जीत बनेंगे और कोई चीज पर जीत पानी नहीं है। तुम्हारा है ही रावण राज्य पर जीत पाना, अर्थात दैवी गुण धारण करना। सिवाय दैवी गुण धारण किए सतयुग में जा नहीं सकते। तो अपने से पूछना है कि कहाँ तक हमने दैवी गुण धारण किए हैं। दैवी गुण धारण करना माना रावण पर जीत पाना। कहते हैं राम राज्य था तो एक राम ने तो राज्य नहीं किया होगा, प्रजा भी तो होगी। यहाँ राजा रानी तथा प्रजा सब रावण पर जीत पा रहे हैं, दैवी गुण धारण कर रहे हैं। दैवी गुणों में खान पान बोलना करना सब शुद्ध पवित्र होता है। हर बात में सच बताना है। बाप है ही सत्य। तो ऐसे बाप के साथ कितना सच्चा बनना चाहिए। अगर सच्चे नहीं बनेंगे तो कितनी बुरी गति होगी। बाबा अटेंशन खिंचवा रहे हैं, बाप सच्चा है तो हमें बाप के साथ सच्चा बनना चाहिए। अगर सच्चा नहीं बनेंगे तो कितनी बुरी गति होगी। गति तो ऊंच पानी चाहिए। नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनना है। कहा भी जाता है तुम्हारी गति मत तुम ही जानो। बाप जो मत देते हैं उससे कितनी ऊंच गति होती है। बाबा की श्रेष्ठ मत से हमारी कितनी ऊंची गति होती है। ऊंचे ते ऊंचा बाप ऊंचे से ऊंची गति प्राप्त कराते हैं। तो अब श्रीमत पर चलकर दैवी गुण धारण करने हैं। जन्म जन्मांतर के पाप योग बल बिना कट नहीं सकते। इसके लिए याद की यात्रा बड़ी अच्छी चाहिए। याद अच्छी रहेगी अमृत वेले। उस समय वायुमंडल अच्छा होता है। दिन में भल कितना समय भी बैठो, परंतु अमृत वेले जैसा समय नहीं है। अमृत वेला एकदम सहज बाबा की याद में मगन हो जाते हैं। तो इसीलिए बाबा कहे दिन में भल कितना समय भी बैठो, परंतु अमृत वेले जैसा समय नहीं है। अपनी बातें गुप्त है।
अंग्रेजी में कहते हैं वी आर एट वॉर, हमारी युद्ध है रावण के साथ। यह है नंबर वन दुश्मन। राम संप्रदाय ने रावण संप्रदाय पर जीत पाई है श्रीमत से। बाप सर्वशक्तिमान है ना। दुनिया तो बेचारी इस समय घोर अंधियारे में है, अर्थात दुनिया की आत्माएं तो सभी बेचारे घोर अंधियारे में है। उनको मालूम ही नहीं कि हमने हार खाई है, माया से हारे हार है। माया किसको कहा जाता है यह भी कोई नहीं जानते हैं। सारी लंका पर रावण का राज्य था। शास्त्रों में भक्ति मार्ग की कितनी दंत कथाएं लिख दी है जो जन्म जन्मांतर पड़ी है। अब भी कहते हैं शास्त्रों तो जरूर पढ़ने चाहिए, जो नहीं पढ़ते उनको नास्तिक कहा जाता है। और बाप कहते हैं शास्त्र पढ़ते पढ़ते सब नास्तिक बन पड़े हैं। यह बातें बच्चों को अच्छी तरह समझानी चाहिए कि भारत जब सतो प्रधान था तो उसको स्वर्ग कहा जाता था। वही भारतवासी चौरासी जन्म लेते लेते अब पतित तमो प्रधान बने हैं। अब फिर पावन कैसे बने? बाप कहते हैं मुझे याद करो तो सतो प्रधान पावन बन जाएंगे। और कोई भी देहधारी को याद नहीं करो, किसको गुरु नहीं बनाओ। कहा जाता है गुरु बिना घोर अंधियारा, ऐसे दुनिया में गाते हैं। ढेर के ढेर गुरु है, परंतु सब अंधियारे में ले जाने वाले हैं। बाप कहते हैं ज्ञान सूर्य जब आए तब घोर अंधियारा दूर हो। संन्यासी भल पावन बनते हैं, परंतु जन्म तो विकार से लेते हैं ना। देवी देवता तो विकार से पैदा नहीं होते। यहाँ सबके शरीर मूत पलीती है। बाप ऐसे मूत पलीती कपड़े साफ करते हैं। आत्मा पवित्र बने फिर शरीर भी अच्छा मिले, उसके लिए पुरुषार्थ करना है। अपनी जांच रखनी है, मेरे से कोई बुरा काम तो नहीं होता है। ईश्वरीय कायदे भी कड़े हैं। कोई बुरा काम करे तो उनकी सजा बहुत कड़ी है। कयामत का समय है, सब हिसाब किताब चुकतू करना है योग बल से। अगर चुकतू नहीं किया तो मोचरा खाना पड़ेगा, सजाएं खानी पड़ेगी। फिर कहा भी जाता है मोचरा और मानी।
सिंधी में मानी रोटी को कहा जाता है। तो बाबा कहे रोटी यानी कुछ प्राप्ति जरूर होती है, लेकिन सजा खाने के बाद वो प्राप्ति भी क्या प्राप्ति है। मानी तो रोटी को कहा जाता है, तो मानी तो सबको मिलनी है। मानी क्या है? मुक्ति और जीवन मुक्ति की मानी सबको देंगे। कोई पास विथ ऑनर, कोई को मोचना मिलेगा, सजा मिलेगी, फिर थोड़ी मानी मिलेगी बेइज्जती से। तख्त पर तो वो बैठ न सके, कोई भी बुरा काम किया तो बेइज्जती होगी, सो भी बाप के आगे। शिव बाबा बैठे हैं ना, तुमको साक्षात्कार कराएंगे कि हम इसमें था, तुमको कितना समझाते थे। अभी मैं संपूर्ण, बाबा कहे अभी मैं संपूर्ण, माना ब्रह्मा बाबा कहते अभी मैं संपूर्ण में हूं। तुम बच्चियां संपूर्ण बाबा के पास जाती हो। ट्रांस में जब वतन में जाते हैं भोग लेकर के, तो संपूर्ण बाबा के पास जाती हो। उस द्वारा शिव बाबा डायरेक्शन आदि देते हैं ना, तुमको बाबा साक्षात्कार कराएगा कि इसमें बैठकर तुमको कितना पढ़ाते थे, समझाते थे कि दैवी गुण धारण करो, सर्विस करो, किसी की निंदा नहीं करो। तुमने फिर भी ये काम किए, अब खाओ सजा। जितने जितने पाप किए होंगे तो सजा खानी पड़ेगी। कोई बहुत सजाएं खाते हैं, कोई कम, उनमें भी नंबरवार है। जितना हो सके योग बल से विकर्म को काटते रहना है। यह बड़े ते बड़ा फुरना बच्चों को रखना है। हाँ, ये बड़े ते बड़ा फुरना माना अंदर में ख्याल रखना है कि हम संपूर्ण पक्का सोना कैसे बने। उठते बैठते यही बुद्धि में रहे। जितना याद करेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे। माया के तूफानों की परवाह नहीं करनी है। जितना समय मिले बाप को याद करना है। मुझे तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। अंदर में एक ही लगन हो कि मुझे तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। बाप को याद करेंगे तो पाप कट जाएंगे। कोई पाप भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो सौ गुना बन जाएगा। माफी नहीं ली तो फिर वृद्धि को पाते पाते सत्यानाश हो जाती है। पाप पिछाड़ी पाप माया कराती रहेगी। बेहद के बाप से बेअदबी हो जाती है।
बेहद के बाप के आगे अवज्ञा हो जाती है। तो बाबा कहे बेहद के बाप से बेअदबी अवज्ञा हो जाती है, यह भी बहुतों को पता नहीं पड़ता है। बाबा हमेशा समझाते हैं, ऐसे समझो कि शिव बाबा मुरली चलाते हैं, शिव बाबा डायरेक्शन देते हैं, तो याद भी रहे डर भी रहे। बहुत पाप करते रहते हैं। साफ बोलना चाहिए कि बाबा हमसे ये भूल हुई। बाप समझाते हैं पापों का बोझा सिर पर बहुत है, जो कुछ किया है वह बताओ, सच बताने से आधा कम हो जाएगा। बाबा ने समझाया है जो नंबर वन पुण्य आत्मा बनते हैं वही फिर पाप आत्मा भी नंबर वन बनते हैं। बाबा खुद कहते हैं तुम्हारा बहुत जन्म के भी अंत का जन्म है, तुम पुण्य आत्मा थे सो अब पाप आत्मा बने हो, फिर पुण्य आत्मा बनना है। अपना कल्याण तो करना है। यहाँ तुम्हें माथा आदि टेकने की भी दरकार नहीं है, सिर्फ बाप को याद करना है। भले यह भी बुजुर्ग है, ब्रह्मा बाबा भी बुजुर्ग है, नमस्ते करते हैं। बच्चे घर में घड़ी घड़ी थोड़ी नमस्ते करते हैं। एक बार नमस्ते किया फिर रिस्पॉन्ड में भी किया जाता है। बाप कहते हैं तुम मुझे बड़ा समझकर नमस्ते करते हो, मैं फिर तुमको विश्व का मालिक समझकर नमस्ते करता हूं। अर्थ है ना, ऐसे ही बाबा नमस्ते नहीं करते। बाबा हर बच्चे के अंदर वो दिव्य स्वरूप देवता का, विश्व के मालिक पने का देख रहे हैं। मनुष्य तो राम राम कह देते हैं, परंतु अर्थ कुछ नहीं समझते। वास्तव में राम अर्थात शिव बाबा। राम वह रघुपति नहीं, यह राम निराकार है, उनका नाम है शिव बाबा। शिव के आगे कोई ऐसा नहीं कहेगा कि मैं राम की पूजा करता हूं। अब बाप कहते हैं तुम मंदिरों में जाकर समझाओ कि यह भी मनुष्य थे, त्रेता युग के दिव्य आत्मा थे। अब इन्हों के आगे जाकर महिमा गाते हैं, आप निर्विकारी सर्वगुण संपन्न, हम पापी नीच हैं। यह तन भी मनुष्य का है और वह तन भी मनुष्य का है।
जिसमें बाबा बैठकर समझाते हैं, यह तन भी मनुष्य का है और त्रेता युग के राम सीता वह तन भी मनुष्य का है, लेकिन उसमें दैवी गुण है, इसलिए देवता है। तुम खुद कहते हो हमारे में आसुरी गुण है इसलिए बंदर है। सूरत दोनों की एक है, सीरत में फर्क है। भारतवासी ही सिरताज थे, अभी नो ताज। गरीब भी भारतवासी ही है, बाप भी भारत में ही आते हैं। जहां स्वर्ग बनाना है वहां बाप आएगा ना। कहा जाता है कलंगी अवतार, कितने कलंक लगाए हैं। अगर और धर्म वाले भी कुछ कहते हैं, वह भी भारतवासियों को फॉलो करते हैं। पत्थर बुद्धि होने के कारण मुझे भी पत्थर बित्तर में कह देते हैं। बाप को जानते ही नहीं कि बाप इसमें प्रवेश कर भारत को कितना सिरताज बनाते हैं, भारत की कितनी सेवा करते हैं। बाप कहते हैं मेरी तुम ग्लानि करते हो, मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूं, तुम कितना अपकार करते हो। रावण ने तुम्हारी मत कितनी मार डाली है, बुरी गति हो गई है। तुम बुलाते हैं पतित पावन आओ, समझाने कितनी सहज मिलती है। फिर भी कई बच्चे भूल जाते हैं। योग नहीं तो धारणा भी नहीं होती है। इसलिए बाबा कहते हैं बांधेलियां सबसे जास्ती याद करती है। शिव बाबा की याद में सहन भी करती है। भारतवासियों में जो देवी देवता बनने वाले हैं वही यहाँ आएंगे। आर्य समाजी तो देवताओं की मूर्तियों को मानते ही नहीं, झाड़ के पिछाड़ी में टाली है। आर्य समाज की झाड़ में पिछाड़ी में टाली है। दो तीन जन्म भी मुश्किल होंगे। बहुत लोग समझते हैं विकार बिना दुनिया कैसे चलेगी। अरे देवताओं को संपूर्ण निर्विकारी कहा जाता है ना। यह भी किसको पता नहीं कि वहां विकार होता ही नहीं है। कल्प पहले वाले झट समझ जाते हैं। गायन भी है, भगवान वाच काम महाशत्रु है, परंतु भगवान ने कब कहा था ये किसको पता नहीं है। अभी तुम बच्चे जगत जीत बन रहे हो, परंतु ऊंच पद पाने के लिए मेहनत करनी है।
बाप कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहते सिर्फ बुद्धि योग मेरे से लगाओ। जबकि बाप के बन गए हो तो बाप से लव होना चाहिए, बाकी औरों के साथ काम निकालने के लिए प्यार रखना है। बहुत अटैचमेंट वाला नहीं, स्नेह रखना है। बुद्धि में यह ख्याल रखना है कि विचारों को स्वर्गवासी कैसे बनाएं, सच्ची यात्रा पर चलने की युक्ति बताएं। वह है जिस्मानी यात्रा जो जन्म जन्मांतर करते आए हैं। यह एक की याद की यात्रा है, शिव बाबा के एक की याद की यात्रा है। अभी हमारे चौरासी जन्म पूरे हुए, फिर सतयुग की हिस्ट्री रिपीट होनी है। पतित तो घर जा नहीं सकते, पावन बनने के लिए पतित पावन बाप चाहिए। बल संन्यासी पावन बनते हैं, परंतु वापस जा नहीं सकते। सबको ले जाने वाला बाप ही है। बाप आकर सबको रावण से छुड़ाए मुक्त कर देते हैं। सतयुग में दुख देने वाली कोई चीज होती नहीं। नाम ही है सुखधाम, यह है दुखधाम। वह क्षीर सागर, यह है विषय सागर। अभी तुम जानते हो स्वर्ग में कितने सुख आराम से रहते हैं। क्षीर सागर से निकल विषय सागर में कैसे आते हैं, ये कोई नहीं जानते। बाप समझाते हैं श्रीमत पर चलना है, फिर जवाबदार वह है। जब हम श्रीमत पर चलते तो जवाबदार बाबा है। श्रीमत कहती है हाँ बल जाओ, बच्चों को संभालो, उनको भूं भूं करते रहो तो कुछ न कुछ कल्याण हो जाएगा। स्वर्ग में तो आ जाएंगे। बाप आकर नरकवासी से स्वर्गवासी बनाते हैं इक्कीस जन्मों के लिए। यह भी तुम्हारी बुद्धि में है। मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते। यह भी पहले कुछ नहीं जानते थे। जैसे इनके चौरासी जन्म की कहानी है ततत्व। हाँ, बाबा कहे जैसे इनके चौरासी जन्म की कहानी है ततत्व, वैसे ही तुम्हारी है। ततत्वम यह भी राजयोग सीख रहे हैं। ब्रह्मा बाबा भी राजयोग सीख रहे हैं। तुम हो राज ऋषि, वह है हठयोग ऋषि। तुम गृहस्थ व्यवहार में रहकर राजाई प्राप्त कर रहे हो। तुम सब शरणागति होने आए हो ना।
अब समझते हैं हम तो स्वर्ग में बैठे हैं, दुनिया में है माया का पौम। बाबा के पास कितनी सुख शांति में हम सभी सेफ बैठे हैं। दुनिया में तो माया का पौम है। जब तक नर्क का विनाश न हो तब तक स्वर्ग कैसे हो सकता है? मायावी पुरुष उसको ही स्वर्ग समझ बैठे हैं। बाबा को नई दुनिया स्थापन करने में कितनी मेहनत लगती है। पूरे नरकवासी है, स्वर्गवासी बनते ही नहीं है। बाप कितना प्यार से समझाते हैं, अच्छा मीठे मीठे बच्चों, रावण पर जीत पाने से ही तुम जगत जीत बनेंगे, उसके लिए पूरा पुरुषार्थ करना है। अच्छा मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। aaj ki murli से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, ऐसा कोई काम नहीं करना है जो बेइज्जती हो, सजाएं खानी पड़े। माया के तूफानों की परवाह न कर जितना समय मिले बाप को याद करना है। एक बाप से सच्चा सच्चा लव रखना है। दूसरी पॉइंट, अपनी ऊंच गति बनाने के लिए सच्चे बाप से सच्चा रहना है। कोई भी बात छिपानी नहीं है। आज का बाबा का मधुर वरदान है, याद के मंत्र द्वारा संकल्प और कर्म में अविनाशी सिद्धि प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। याद के मंत्र द्वारा संकल्प और कर्म में अविनाशी सिद्धि प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। आप बच्चे ऑलमाइटी गवर्नमेंट के मैसेंजर हो, इसलिए कोई से भी डिस्कस करने में अपना माइंड डिस्टर्ब नहीं करना। याद का मंत्र यूज करना, जैसे कोई वाणी से या अन्य किसी तरीके से वश नहीं होते हैं तो मंत्र जंत्र करते हैं। आपके पास आत्मिक दृष्टि का नेत्र और मन मना भव का मंत्र है, जिससे अपने संकल्पों को सिद्ध कर सिद्धि स्वरूप बन सकते हो।
आज का स्लोगन है, एक्शन कॉन्शियस के बजाय सोल कॉन्शियस बनो। एक्शन कॉन्शियस के बजाय सोल कॉन्शियस बनो। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.